दवा बनाने वाली कंपनी ने 400 कर्मचारियों को नौकरी से निकाला। जी हां, कोरोना काल में बहुराष्ट्रीय दवा कंपनी नोवार्टिस ने जिन कर्मचारियों के दम पर मुनाफा कमाया था, उनमें से ही करीब 400 को एक झटके में बाहर का रास्ता दिखा दिया है। कर्मचारियों को कंपनी के इस कदम का आभास पहले से था, इसलिए उन्होंने अदालत का दरवाजा भी खटखटाया था, जहां से कंपनी को यथास्थिति बनाए रखने को कहा गया था। इसके बावजूद कंपनी ने नियमों को ताक पर रखकर 11 फरवरी को कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया। कर्मचारियों के संगठन ने मामले में न्याय के लिए एक बार फिर अदालत का दरवाजा खटखटाया है। वहीं नोवार्टिस का दावा है कि उसने मजबूरी में यह कदम उठाया है, क्योंकि डॉक्टर रेड्डीज लैब्स से एक समझौते के बाद इन कर्मचारियों की उपयोगिता खत्म हो गई है। नोवार्टिस कर्मचारी संघ के कार्यकारी समिति के सदस्य Kumar Harshvardhan, executive Novartis India limited Delhi ने बताया है कि कर्मचारियों की सेवा बिना किसी गलती के समाप्त की गई है। यहां तक कि अदालतों में लंबित मामलों के बावजूद कंपनी प्रबंधन ने कर्मचारियों को बर्खास्त कर दिया। कुमार हर्षवर्धन के मुताबिक नोवार्टिस कर्मचारी संघ की अर्जी पर सुनवाई करते हुए मुंबई की एक अदालत ने यथास्थिति बनाए रखने और न्याय विरुद्ध काम न करने के निर्देश दिए थे, लेकिन कंपनी ने अपने फैसले से 400 कर्मचारियों के साथ उनके परिवार वालों का जीवन भी संकट में डाल दिया। लेकिन हम झुकेंगे नहीं और लड़ाई जारी रखेंगे। आखिर क्या है मामला, एक बार समझते हैं। बता दें कि नोवार्टिस एक वैश्विक दवा कंपनी है। ये कंपनी नई दवाएं खोजने, अनुसंधान और विकास में निवेश करने वाली दुनिया की शीर्ष कंपनियों में शुमार है। Novartis India Limited ने डॉक्टर रेड्डीज लैब्स के साथ अपने उत्पादों वोवरान, कैल्शियम रिंज और मेथर जिनके बिक्री और वितरण के लिए समझौता किया है। समझौते के बाद नोवार्टिस के पास इस डिवीज़न में कोई उत्पाद नहीं बचा है। इसी के चलते डिवीज़न में काम करने वाले सभी कर्मचारियों की सेवा एक झटके में समाप्त कर दी गई है। इस मामले में नोवार्टिस कॉरपोरेशन कम्युनिकेशन विभाग की प्रमुख वैशाली अय्यर का कहना है कि मरीजों के हित में डॉक्टर रेड्डीज लैब्स के साथ समझौता किया गया है। समझौते के बाद दवाएं ज़्यादा मरीजों तक पहुंचेंगी। वहीं कर्मचारियों को निकाले जाने पर उन्होंने कहा है कि समझौते के चलते कर्मचारियों के लिए कोई काम नहीं बचा था, जिसके चलते उन्हें सेवा से हटाया गया। अय्यर के मुताबिक कर्मचारियों और उनके परिवार वालों पर इस फैसले के बाद क्या बीतेगी, कंपनी को इसका एहसास है, इसीलिए उनके लिए पैकेज और दूसरी कंपनी दिलाने की कोशिश की जा रही है। सवाल है कि कंपनी के किए गए बर्खास्त कर्मचारियों को दूसरी नौकरी, ये सिर्फ कोशिश है या हकीकत? आखिर कब तक और कैसे एवं कितनी सैलरी पर इन कर्मचारियों को नौकरी दी जाएगी? साथ ही एक सवाल और है, जब तक नौकरी नहीं तब तक कर्मचारियों के परिवार के पालन पोषण की जिम्मेदारी किसकी रहेगी? क्या नैतिकता के आधार पर कंपनी खर्चा नहीं उठाएगी? साथ ही अंतिम सवाल एक और, ओवरएज हो रहे कर्मचारियों का भविष्य कैसे तय होगा? इस खबर को शेयर करें ताकि कर्मचारियों के हित में आवाज़ बन सके। शुक्रिया।